राइज अंग वेर्ट बैक आज हम खेल रहा है दुबार से शिटी स्काइलाइन वैसे दुबार से नहीं खेल रहे हैं पूरे आट महधे बाद मैं सिटी स्काइलाइन का एपिसोड अपलोट कर रहा हूँ और लास्ट वाली सीरीज को मैंने एंड इसलीं किया था क्योंकि शिर काफी ज़्यादा कमेंटे के भाई City Skyline की सीरीज दुबार से चालू करो तो येस ये रहा उसका एपिसोड और बहुत सारे लोग जो ऐसे है जो अभी अभी चैनल से जुड़े हैं उनको तो पता ही नहीं कि मैंने अल्रेडी City Skyline के काफी सारे एपिसोड अपलोड करके रख जिया हूँ वैसे अगर तुम देखना चाते हो तुम उन में से हो तो प्लेलिस्ट के अंदर जाकर तुम पूरी City Skyline की सीरीज देख सकते हो काफी ज्यादा मज़ेदार है और अब बात करें City Skyline की न्यू वाली सीरीज की जो के ये है पता नहीं इसके एपिसोड कैसे होने वाले है मतलब इसमें तो हम मैं तो पूरी 100% कोशिश करूँगा City को बढ़िया बनाने की बट एंड में जाकर न टटी होई जाती है भाई खेर खोप करते है कि इस बार हम अपने City को बहुत जादा बढ़िया बनाएंगे और मैं ये वाली Blackwoods वा ये भी काफी जादा बढ़िया है पहले resources चेक कर लेते हैं यहाँ पर natural resources तो काफी जादा है मतलब coal, grass, wood ये सारी चीज़े है cliff के अंदर भी काफी जादा है बट इसके अंदर stone जादा है ये diamond coast ये भी काफी जादा सही लग रही है बट और चेक करते है हाँ ये वाली foggy hill मेर natural resources के अंदर ये तो है ही नहीं green plains के अंदर ये थोड़ा सा difficult लग रहा है मेरे को 2 side जा रहा है पानी तो पानी का तो इता ज्यादा सीन होगा नहीं बट थोड़ी सी दिक्कत लग रही है ये आगे तुम्हें बताऊंगा सारी चीज़े हाँ ये island भी सही है बट एक काम करते र साता रहता हूँ अभी और भी नएनी सीरीज और भी नएने gameplays और भी बहुत सारी चीज़े चैनल पर आना पा किया है तो हम अपने city skyline की दुनिया में आ चुके है और ये रहा बड़ा सा plot यार इदर पानी की दिक्कत तो भाई अगर flow इसका ऐसे रहा तो हम पीने के पानी क connection यहां पर देंगे और गटर वाला connection यहां पर देंगे और उपर से थोड़ा सा zoom out करता हूँ देखते है आसपास का क्या है तो यहां से भी पानी आ रहा है और यहां से पानी क्या इदर मिल रहा है नहीं यह यहां पर end है बस यहां से पानी ऐसे घूम करना ऐसे जा रहा है ब कि उसी मतलब वही डिजाइन मेरे दिमाग में आ रहा था तो मैंने उस टाइप का ही सिटी बनाया हूँ इस बार भी शायद से वैसे हाइवे डबल वाला हाइवे नहीं एक काम करते रुख जाओ इसमें तो बहुत सारे आप्शन नहीं मैं फूल लिया हूँ मतलब के कौन सी च इंडस्ट्रियल एरिया बट इदर बहुत सारे घास है मतलब पेड़ पत्थर बहुत सारी चीज़े इसको मैं ऐसे ही रहने दू इंडस्ट्रियल एरिया को अलग या फिर चलो यह वाला फॉरेस्ट वाला एरिया जो है ना इदर का यह सारा का सारा मतलब जितने भी पेड़ पथर य वो सारी चीज़े हम हटा देंगे लेफ्ट साइड में या फिर इदर साइड में मैं सोसाइटी बनाओं फोरेस्ट वाले एरिये में तो सही रहेगा ना और यहां इंडस्ट्री अगर बनाएंगे हम तो यहां से हम इंडस्ट्री को ये वाली जगा पर्चेस करके ना डायरेक हाइवे से कनेक्ट कर देंगे तो बट ये वाला रास्ता बहुत ज़्यादा पतला है यहाँ पर ट्रैफिक हो सकता है इंडस्ट्रियल एरिया की वज़े से हर एक चीज ना मतलब सिटी बना बना के इतनी चीज़े मेरे दिमाग में बैट गई है तुम लोग को देखने में तो बहुत एजी लगेगा बट है नहीं एक्चल में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है और एक चीज ना प्लैन करकी करना पड़ता है खेर यहाँ तो हो गया लेफ साइड में मैं सोसाइटी बनाओं बट इधर अगर मैं इंडस्ट्रिल एरिया बनाओंगा तो पानी का कनेक्शन यहाँ से बहुत ज़्यादा नजदिक हो जाएगा और यहाँ से भी मैं पानी का कनेक्शन ले सकता हूँ बट उतना ज्यादा पानी नहीं है आपर इन अगर शायद से पानी यहाँ खताम हो सकता है तो रहने दे इधर साइड में हम इंडस्ट्री बनाएंगे और इधर साइड में हम शहरी बनाएंगे अब सीटी बनाने के लिए शुरुआत करते हैं हम यहां से भी मैं 1600 का ही रोड ले ले तो 1600 बहुत ज्यादा सही है यह दो र इधर चिपका के अगर बनाओंगा ना तो मेरे कोई दिक्कत होगी फिर इसको मैं काम करता हूँ यहां से शहर बनाएंगे हम यहां तक ताके यह वाले रोड को आगे हम तोड़ कर हाईवे में कनवर्ट करेंगे क्योंकि जैसे ही पबलिक बढ़ेगी ना यहां पर ट्रैफि पार्किंग के लिए बीए एक स्पेसिफिक जगा छोड़ूगा जहां पर सारी सोसाइटी की कार वगरा वह ना खड़े रहे अब यह है इंडस्ट्रियल वाला एरिया इंडस्ट्रियल वाले एरिया को भी यहां से हमने कितने बॉक्स ठोड़े एक दो तीन चार तो यहां से यहां तक के लिए यह पूरा एरिया पानी का कवर हो गया अब रही बिजली तो बिजली के लिए क्या मैं विंटर बाइन यहां पानी के अंदर लगा नहीं सकता वरना कनेक्शन भी नहीं यहां से बहुत ज़्यादा इजी पहुँच जाता बट मैं चार कोल यहां पर प्ला मतलब कम से कम हजार लोग आने तक ना शेहर के अंदर हम सिर्फ यह चार कोल से ही पावर दे सकते हैं कामगरतों में चार कोल यहां पर बना तो वह ज्यादा सही रहेगा क्योंकि विजली कितार यहां से यहां तक पहुचा देंगे बट उसके लिए ना पहले अपने को शेहर को स्टार्ट करना पड़ेगा फोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर लेता हो ताके लोग आए और यहां पर रहना स्टार्ट कर दे यह यह अपने घर का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुका है इस बहुत सारे लोग आ रहे है और बहुत ज्यादा स्पीट से आ रहे पानी का पंप है तो एक पंप मैं लगा लेता हूँ इधर साइड में ठीक है और जो पाइप है इसको यहां से यहां पर कनेक्शन पीने के पानी का मतब यह उसके पानी का जिससे पबलिक नहाएगी धोईगी खाएगी पिएगी खाना बनाएगी सारी चीज़ अब जो ड्रेन करूँ कुछ देर के लिए हम सरिफ यहां पर ड्रेन सिस्टम लगा देते बाद में इसको हटा करना मैं जब दूसरी जगा पर्चेस करेंगे या फिर यहां तक मूफ कर लेंगे जब अपना शेहर काफी जादा बस जाएगा तो येस अब इसको भी मैं कनेक्शन कर देता हू तो एक तार ले लेता हूँ मैं यहां से यहां तक यह एक सीन हो गया और दूसरा ले लेता हूँ कुछ देर के लिए यहां से यहां तक और फिर यहां तक ठीक है यहां तक बिजली पहुच गई रही बात यहां की यहां पर करंट पहुचाने के लिए मेरे को अभी हाईवे क बीट से तारों को लेकर जाना पड़ेगा बट ये कुछ देर काई सीन है बाद में इन सब को मैं हटा दूँगा यहां से यहां से अगर यहां से अगर यहां तक भी पहुचा दूँ तो करण्ट पहुच जाएका नहीं पहुचा भाई अरे रुगो एक काम करते समझ में आगा यहां से यहां पर यहां से यहां पर ठीक है यह बिजली यहां तक आ गई अब अगर सिटी स्टार्ट करूँगा तो यहस इनको पानी भी पहुच रहा है वो भी पहुच रहा है बट हम माइनस में जा रहें काफी ज्यादा क्यों बताए क्यों कि लोग कम है और हम बजट ज् माइनस में हम जा रहे थे वह आप माइनस अपना भी बढ़े जा रहा है भाईस साब मैंने का टेक्स कम कर दिया मैंने नहीं नहीं टेक्स तो है मैंने बजट कम क्यों बट तो भी चलो थोड़ी देर की बात है यह जब और लोग आ जाएंगे ना तो फिर इतना ज्यादा सीन न अभी अपने को रेसिडेंशल जोन तो अपने पास में आ गया अभी अपने को चाहिए बिजनस वाला एर्या मतलब छोटी मोटी दुकान है यहां तो काफी सारी इंडर्स्ट्री इस भनेगी अभी अपने को दुकान के लिए भी जागा बनानी पड़ेगी पहले मैं थोड़ी स्कूल वागेरा पोली स्टेशन यह सारी चीज़े आगी फायर ब्रिगर्ड क्योंकि यह भी बनाना बहुत जादा जरूरी है यहां पर भी लोग आना स्टार्ट हो जाएंगे इनको कुछ देर के लिए बीच से कनेक्शन दे देंगे बिजली का और क्या इंड़स्ट्री का काम स्टार्ट हूआ इंड़स्ट्री का काम अभी तक भी स्टार्ट है नहीं हुआ साथ सो से अभी हम भाई साथ सो मायनस में ही जा रहे हैं बट चलो सीन यह थोड़ी देर की बात है कुछ देर के अंदर ना हम सारी चीज़े एक दम बढ़िया तरीके से ना पबलिक को नहीं ले लेता हूँ अब रही बिजली वैसे करन भी चलो यहां तक पहुंच रहा है तो बिजली का भी सीन नहीं है अब भी अपने को लोगों के काम करने के लिए कुछ और चीज़ बनानी है क्योंकि बहुत जादा डिमंड आ रहा है ना तो थोड़ा सा मार्केट प्लेस म मैं इधर साड में बनाता हूँ क्योंकि बहुत जादा रिक्वार्मेंट आ रही है शहर को अभी स्टॉप ने करते शहर को ऐसी रहने देते हैं यहां से यह सोलो सो मेटर तक इधर का कुछ एरिया मैं बनाता हूँ मार्केट के लिए यहां पर सारा मार्केट आ जाएगा और बाई कितनी मतलब सिर्फ जोन मैंने बनाया और यहां पर शॉपिंग मॉल और यह सारी चीज़े बनना स्टार्ट हो गई अब यह लोग को ना टैंशन ही नहीं होगा बट यहां पर क्या इंप्लॉइज नहीं है इनको काम करने के लिए या फिर पानी का कनेक्शन रुख जा साइड तक दो बाकी पूरे एरिये में बिजली चली जाती तो उसका इता जादा सीन नहीं होता और क्या चीज़ और रेसिदेंशल जोन चाहिए बट एक सेकंड यहां पर जीरो जीरो क्यों बता रहा है पॉपिलेशन इतने ज्यादा तो घर बने होए यहां पर लोग लोग रुप जाओ स्टील और रोड को मैं आगे तक खीच के यहां से कनक करता हूँ और लोगों के रहने के लिए और जगा बनाता हूँ यहां पर अगर जरूरत पड़ेगी तो स्कूल टूशन वगरा वो सारी चीज़े बनाएंगे क्योंकि एजुकेटेड वरकर्स की कमी अगर के अंदर ही और एक्जिट करके वापस से गेम स्टार्ट करता हूँ ठीक है जीरो ग्लिच मतलब जीरो पॉपलेशन कैसे हो सकती है और एक चीज़ तो पता नहीं भूल गया कि सिटी स्काइलेंड टू आ रहा है अभी मैंने कुछ देर पहले किसी का कमेंट देखा कि भाई स चीज़ देखा और तुरंत वो कमेंट पढ़ने के बाद में मैं सिटी स्काइलेंड टू का ट्रेलर देखने के लिए पहुच गया मतलब बहुत से ग्राफिक्स है ऐसे लग रहा था जीटी ए फाइव है अगर सिटी स्काइलेंड टू के ट्रेलर पर रेक्शन देखना चाह पट यह अबंडर लोग आकर लो डैंशिडिय रेसिदेशल जोन यहां पर कितने लोग रहते है और एजुके अनएजुकेटट तो जीरो है टीन्ज भी जीरो है एड़ल्ट जीरो है मेरे शहर के अंधर लोग ही नहीं आ रहे है सब सीरो जीरो क्यूँँ बता रहा है अभी यह क्या दिक्कत हो रही भाई अभी तो नहीं वाली सीरीज का पहले ही एपिसोड है लोगों के घर तो है वट घर के अंदर लोग नहीं है मेरी यहाँ पर नजर ना बहुत देर के बाद में बढ़ी में कैसा लग रहा कुछ तो ग्लिच हुआ या क्योंकि ऐसे हो इनी सकता भा इस बार मैंने राइट साइड को इंडर्स्ट्रियल एरिया रखा हूँ और लेफ्ट साइड को मैंने सिटी रखा हूँ मतलब जहां पर लोग रहेंगे और चार कोल से मैंने स्टार्ट नहीं कियो मैंने विंड मिल से स्टार्ट कियो बट यह लोग को ना बिजली क्यों नही से रुख जा कुछ देर के लिए यहां से यहां पर कनेक कर देता हूं ठीक है तुम लोग को भी बिजली मिल जाएगी तो तुम लोग भी रो मत अब ठीक है और 152 लोग आ चुके अपने शहर में अब बट यह लोगों काम करने के लिए कुछ चाहिए अभी शहर में आए नहीं और देख रहे हैं अब गाड़ यह दिख रही मैं वही तो सोचु पहले कि अपने शहर के अंदर आए जैसा खाली खाली लग रहे लोग आ रहे थे और भग जा रहे थे इनके लिए पार्किंग का एरे बनाना है मतलब पार्किंग के लिए पहले बंदोबस करूँगा क्यों मतलब अगर ये मर रहा है तो ये देखके ये भी मर जाता है मतलब एक बंदा मर रहा है दूसरा वाला बंदा उसको देखके ही मर जाता है ऐसे सीन होता है वो दिक्कत अपने को करनी नहीं है तो आभी वही सेम चीज़ करेंगे जो इधर साइड को हमने की थी यहाँ पर थोड़ा सा शहर बन गया अब low density commercial zone बना लेंगे जहाँ पर लोग आगर क्या मैं थोड़ा सा gap देकर commercial zone बनाऊं ताकि यह वाले road को भी अगर मेरे को in future तोड़ना पड़े तो हम तोड़ देंगे रुख जो पहले मैं काम करता हूँ मैं ना यहां से यह road connect भी ने कर सकता क्योंके लोगों के घर टूट जाएंगे वरना यहां से बीच से में एक रास्ता निकालता तो यह लोग काने जाने के लिए रास्ता हो जाता रहंदो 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 ज्यादा अल्ट्रा प्रो मैक्स दिमाग ने लगाना future का क्या होने व पड़ा की जगा चिरियंगा पोपड़ा हो जाता भाई हो चलो अभी शहर एकदम मस्त काम कर रहा है लोग आ रहे हैं पैसे की income अभी अपनी 300 से अभी हम बहुत ज्यादा स्पीड से माइनस में जा रहा है और अगर ज्यादा स्पीड से माइनस में जाना है ना मैं बजट को कर देता हूँ बजट रख देते अभी 80% ठीक है 80% बिजली देंगे 80 क्यों अभी हम देंगे सिर्फ 70 ठीक है जैसे अगर लोग बढ़ेंगे requirement आएगा तो मैं बजट बढ़ाऊंगा वरना बजट तो हम इतनी रहने देंगे पानी का भी बजट सत्तर टक्य कर देते 70% अब पैसे ना और काफी ज़्यादा स्पीड से बचना चालू हो जाएंगे मेरे को ऐसे लग रहा है यस बिजली नहीं है आप बिजली का इसन हाँ बिजली का बजट बहुत जादा कम हो गया है इसलिए तो बिजली का बजट हम कर देते 80% ठीक है पाईसा भाई बहुत कंजूसि से मैं शेहर चलाता देख रहे हैं प्लस मैं आना स्टार्ट होगे हर हफते के 1500 डॉलर का प्रॉफिट होने वाला है वाई अपने को और कमर्शल जोन की बहुत रेसिडेंशल जोन की बहुत ज्यादा डिमांड है तो उसके लिए मैं एक चीज़ यह करता हूँ कि अभी के लि लोग यहां पर गाड़ी वगएरा वो खड़े कर सके इसको भी थोड़ा सा एक्स्टेंड कर लेते हैं यहां तक और यहां से यहां तू भी मिल जा और यहां से यहां तो तो वैसे भी आही रहे हैं और यहां से भी मिला दूंगा बहुत प्लैन करके शेहर चलाने वाला कहाँगा मैं मेरे कोई ने रोख सकता दुनिया की तागत ने ने यह जाद हो गया बट कोई ने रोख सकता हमें 300 लोग हो गए मतलब 161 लोग हो गए अपने शेहर के अंदर और पांच लोग खुश है इन में से पता नहीं बाकी के लोगों को किस बात की तफलीक हो रही है बट रैसंट घुश तो है पिजली तुह में नहीं जा रही है ऐसे कईसे बिजली जाना हाल इसे यह-ाहां थे रहो लोग आना इस्टार्ट को जाएंगे न तुम टेंशन ले रहो लोग आशाना स्टार्ट जाएंगा दो तो शहर बसा है भाई रुख जाओं यहां पर भी मैं यह बना देता हूं यहां पर भी कंस्ट्रक्शन होना स्टार्ट हो जाएगा मैं फटाक से ना बजट थोड़ा सा अब 80% से 90% बजट कर देता हूं ठीक है दस-10% बढ़ा हूं पाच-5% भी बढ़ा सकता हूं बड़ दस शफिशंट होता है वो ठीक है बड़ स्टिल बिजली बहुत ज्यादा कमी हरे यह बिजली की लिटिल हेमलेट खुल गया है हेलमेट को हेमलेट तो नहीं बोल रही है भी हमारे जैसा जो भी खुला है 440 लोग आ गये ना बिजली का बजट मेरे को अब 100% करना पड़ेगा औ और दूसरा कोई भी option नहीं है boys and girls तो चलो बिजली मैंने बढ़ा दिया भी दिक्कत तुमारी खतम हो जाएगी ना पानी का तो टेंचन ही नहीं है पानी तो फुल पहुच रहा है यहां पर इस बार मैंने यह गंदा वाला पंप ना बहुत नजदिक बनाया हो ताकि हमारे जो 8 kilowatt मतलब 8 megawatt का power दे रहा है क्या वोल रहा हूं मैं जब से 8 megawatt का power यहां तक आ रहा है ठीक है तो अब बिजली का budget थोड़ा से बढ़ा दिया है मतलब 2 खंबे लगा दिये तो वापस यह वाला budget को मैं 90% कर देता हूँ देखर हो तुम मेरा experience देखर हो शहर बनाने का है इत तो 16,18 $ होने लग गई 50,000 $ तो मेरे पास में ऐसे ही हो गए बट यहां से न मेरे को शहर को थोड़ा सा तीरशा लिकर जाना पड़ेगा जितनी requirement है उतनी ही चीज़े provide करूँगा education के नाम पर मेरे पास कद्दू है eligible 88 लोग ए capacity 0 की भी नहीं है तो रुख जाओ मैं पहले तुम्हारा education सारा शेहर खुश हो गया अब educated लोग आने लग जाएंगे हमारे शेहर के अंदर industrial area का और demand है तुम लोग tension मतलो सारी चीज़े मैं तुम्हें provide कर दूँगा शेहर रुकना नीच चाहिए शेहर चलते रहना चाहिए यहां से भी यहां तक वैसे यहां से यहां से यहां से यहां तक ही 1200 बढ़ा दूगा और यहां पर Beach का area जो रहेगा वह Fire brigade के लिए रहेगा तो बीच का area छोड़ो देते fire brigade के लिए यहां से यहां तक यह बना लेंगे अब तुम्हें भी बिजली की कमी हो रही है हैं तुम्हें भी बिजली की कमी हो रही है रुख जाओ पानी का कनेक्शन तो बाई इंडस्ट्री को तो पहले पानी लगता है यहां तक तो पानी पहुचा दिया बिजली का बजट थोड़ा से न, भाई तीन लोग दुखी है हमारे, तो चलो कोई न, 95% पानी का बजट कर देता हूँ, इस बार 100 नहीं कर रहा, 95 कर दूँगा, अभी तो तुमारा समस्य, अरे भाई, इस बात के दुख में हो, रुख जाओ, 100% कर देता हूँ बजट, ठीक ह रो मत तुम लोग, पानी का तो सीनी न, पानी का तो दिक्कत ही न, आरी कुछ भी, या, अब आई की दिक्कत नहीं न, अभी हमारा शेहर बहुत ज्यादा खुश है, अरे यार, अभी जाना चाहिए न, बट स्टिल, अभी भी दिक्कत हो रही है, तो अब में को ऐसे लग र इरिया है, और यहां पर मैं कचरे के लिए बनाने सकता, क्योंकि दिक्कत होगी न, भाई, यहां पर भाई, यह पुरी धलान है, ऐसे वो चड़ान है, बना हुआ, यह तो समस्या होगी, रुख जाओ, रुख जाओ, रुख जाओ, इसको नीचा करने के लिए कुछ तो यार यह तो भी लेंड्सकेपिंग अनलोक नहीं, चौदासो की पोपुलेशन पर यह अनलोक होगी, चलो सीन न, मैं पहले यह रास्ते को यहां तक, पहले 1600, 1600, बहले 3200 लूँगा, यह 3200, और फिर 3200 से यहां पर, 1600, ठीक है, अब यहां पर तो अपना कोड़े दान तो बने ग पूरी मार्किंग के साथ मैं शेहर बना रहूं मैं, तो कोड़े दान को बनाते है, कुछ यहां साइड में ठीक है, यहां पर बन जाएगा, सिटी से दूर रहेगा, इतना ज्यादा दिक्कत नहीं होगी, और यहां साइड तक तो हम शेहर बसाई लेंगे, और पिर यहां के शेहर वाले भी यहां पर कच्रा फेकना स्टार्ट कर देंगे, और साथे साथ यहां पर रिसाइकल के लिए कुछ बना लेंगे, वो चीज़ बनाएंगे जिससे कच्रे से बिजली प्रडूस होती है, वो सारी चीज़े करेंगे, यह लोग को बिजली की बहुत जादा ही तक कुछ करूंगा, तुमारा भाई, इनकी खुशी के लिए को, आरे एक खुश हुआ, एक खुश हुआ भाई, था, तो 27,000 रुपे हमारे पास में अकाउंड में पड़े है, जिसमें से 1870 रुपे हम, 1780 रुपे हम कमा रहे हर हफ़ते के जो के बढ़ रहे है, कमोरे, बढ़ थोड़ी दिया है, तो यह लो, यह यहां से यहां पर पहुझ गया कनेक्शन, तो बिजली का यह लोग की तो समस्या पूरी ही खतम हो चुकी है, बट यह चारकुल का न मैंने बहुत गलत जगा पर बना दिया हूँ, I guess, क्यों पताए, क्योंकि यहां पर अगर कई ऐसी जग पर बनाता ना, जहां से हम इधर भी कनेक्शन देते थे, इधर भी कनेक्शन देते थे, अब इसको अगर मैं तोड़ कर, वैसे, सॉरी, यह तो कंपनी है, अरे भाई, कंपनी है यह, चारकुल तो मैंने बनाया है नहीं, अभी मेरे एक्चल हुआ यह, कि कैमरे की बैटरी ड इकत हो जाएगी ना, तो यहां पर अगर मैंने चारकुल के लिए बनाया, तो खंबे तो बहुत जादा शहर से हमारे कम हो जाएंगे, और बिजली की बिजली, खंबे के खंबे, पावर की पावर, यह तीनों चीज़े मैं कर सकता हूँ, रुख जाओ, रुख जाओ, लोग खुश क्यों नहीं है मेरे शहर के अंदर, रुख जाओ, आपने शहर के अंदर सारे लोग बहुत जादा खुश हो गए, अब एक काम करतों, रेसिदेंशल जोन बनाते है और बड़ा वाला, ठीक है, यहां से, यहां तक, 2000 का रास्ता हो रहा है, और यहां तक अगर द लेकिंगे तो सिधा-ऽिसो का रास्तों हो रहा,BE मिला दो यहां से इसको मिला दो ठीक है? पानी चाहिए हो गा इदर तो पानी की पाइपलाइन ले लेंगे हम यहाँ से तो यहां तक फिर एक यहाँ से जोड़ दिया पानी का टेंचन हो गया खतम सारे महले को पानी पहुचा देंगे हम बिजली तो वैसे भी पहुची रही है तो बिजली का तो इतना सीनी है यह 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 इनका बजट मैं बढ़ा दिता हूँ इसका बजट तो अलरेड़ी 100% पर है बट स्टिल पावर की समस्या हो रही है यह लोग को नोट इनफ इलेक्रिसिटी ना तो रुख जाओ अभी इनका प्रॉबलम सॉल्फ ही कर देता हूँ अरे मेरे पास तो बजट ही नहीं है भाई यह आ रहा है 19,000 का और हमारे पास में तो पैसा ही नहीं तो रुख जाओ दुबारा से एक और मैं विर्ण में लगा लेता हूँ यह भी आट किलो वाट की बिजली प्रोवाइड कर रहा है होप इस बार बिजली की समस्या ना हो अरे यार हो जाना भाई तेरी प्रॉबलम ही सॉल्फ नहीं हो रही मेरे को तो गुसा अरे रुक जाओ ना इनके पास तो बिजली ही नहीं पहुच रही है मैं खंबे पर ऑख खा मैं इतने खंबे पर खंबे लगाय जा रहो भाई खा माखख एतना तो सीनी नहीं था देखे और कैसे इनकी बिजली दूर ओरही है रुक जा तू अफ वह जा हो तो भी ऑफ हो जा ही तो चारे खंबे अब औगर जरुरत पड़ेगी तो खंबा ऑन करेंगे वींड म जोन पानी भी आगे शेर को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते है बड स्टील बिजली की समस्या हो रही है तो चलो दिल बड़ा करके थोड़ा सा ना ये वाले खंबे को चालू कर देते ठीक है और सॉल्फ हो जाएगा क्या सॉल्फ हो गया स्कूल की कैपिसिटी कितीनी है और मतलब अच्छी खासी कैपिसिटी है 28 लोग इलिजिबल है युनिवर्सिटी के लिए तो अभी कोई है नी तो अब मेरे को बनाना है एजुकेशन के लिए हाई स्कूल बट हाई स्कूल अभी अपने लिए पास में उपन नहीं हो आए और हॉस्पिटल की अगर पार्किंग के लिए मैंने जो मॉड इंस्टाल कियो मेरे को वो ठोणना है पहले तो गेम को सेफ करूँगा अब तक शहर अपना बहुत ज्यादा सई चल रहा है पहले गेम सेफ हो गया शहर को थोड़ा सा असलो करते और अब चेक करते हैं अरे यार शहर में कितनी कमी हो रह और यहां पर भी construction होना start हो गया है बट still और हमें शहर को upgrade करना है और हमें रास्ते बनाने तो मैं यह रास्ते को थोड़ा सा यहां तक extend ने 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 यहां तक करूंगा तो यहां तक भी दिक्कत आएगी ना मैं यह पॉइंट तक extend कर लेता हूं ना उसको यहां से ना यह लाइन कर रहा है अब अगर आगे need होगा market वगेरा का तो market को इधर side के area में बनाओंगा बनाओंगा कि अभी बना देता हो ना बट market के area के लिए ना एक scene यह है कि अभी market का तो requirement है नहीं अभी सिर्फ शहर का ही requirement है मतलब logo के रहने का तो अभी logo के रहने का समस्या को करेंगे अपन ह ठीक है बाकी इधर से भी रास्ता तो automatic यहां पर आही जाएगा यहां पर पानी है वैसे पानी चलो यहां तक तो पानी आही रहा है उसका scene यह लोगों का रहने का requirement खतम हो रहा है और कुछ unlock वह hospital के अंदर नहीं का चरभी मैंने वह कर लिया हूँ पानी की टंकी यार मैं एक पानी की टंकी ना यह बीच में अटेच कर ले तो ठीक है अब पानी का अरे यार मैंने गलत जगा टंकी बना दिया हूँ चलो scene और रास्ता भाई कितना जाद अबड़ खा बाड़ है मेरे को यह landscaping वाली चीज अनलोक हो गई ना तो फिर इता scene नहीं होगा budget मतलब बिजली थोड़ी सी कमी हो रही है ना तो चलो बिजली को मैं 105 कर देता हो ताके तुम लोग को बुरा ना लगे बस ठीक है company के लिए मैं थोड़ा बढ़ा सकता हो तो तो तुमारे लिए भी बढ़ा दूगा अब भी तुम खुश हो या फिर नहीं हो बिजली तो अब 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 बढ़िया तरीक से काम कर रही है यह दिक्कत नहीं आनी चाहिए बाई मैं शेहर को करता हूँ पाउज और पहले मौड ढूंता हूँ किया मौड मिलेगा का और अब जस्ट हमने 900 की population हिट किये congratulations इसमें हमें कुछ roads unlock हुए policies loan और यह सारी चीज़े unique building police department fire bucket forest specialization agriculture बहुत सारी च इसकर सकता हूँ बट वो मैं करूंगा नहीं इसको ऐसे रहने देंगे अभी यह parking की दिक्कत यार कैसे solve करूँ मेरे समझ नहीं आ रहा अगर मैं यहां पर वो मौड तो मेरे को मिलनी रहा यहां पर अगर मैं कच्छे रास्ते large road highway डोल अरे मिल गया ना बाई यह parking मिल गई न यहां पर क्या ऐसे अगर करूंगा तो अरे भाई अब समझ में आया मेरे रुक जाओ मेरे को dedicated parking zone बनाना पड़ेगा पूरा यहां से ना यरसे यह तो बहुत जादा बड़ा हो गया मेरे को शुरुआत करनी पड़ेगी यहां से ठीक है यहां से यहां तक भी अगर करा तो च स्टार्ट कर देंगे और इधर ट्रैफिक नहीं होगा आए गैस अभी तो फिलाल के लिए कुछ गाड़िया खड़ी है यहां पर बट यह मूव होके इधर सैड में आ जाएगी मेरे को इधर dedicated parking slots बनाने पड़ेंगे और यहां पर तो मैं ऐसे करके पूरा एक parking अच्छा एक पारकिंग भी मैं बना सकता हूं यहां पर यहां का तो आप सीन है नहीं अब मैं बनाता हूं अपने लिए एक parking slot जो के थोड़ा बड़ा बनाता हूं यहां से अगर यहां तक भी अगर मैं लूँगा तो बहुत सारी गाड़ी महले की यहां पर खड़ी होना स्टार्ट हो ज चाहिए क्राइम रेट बहुत कम है बट स्टील अपने को एक पॉली स्टेशन चाहिए जिसको मैं बनाता हूं अगर इदर बनाऊंगा तो भी मेरा पूरा शेहर खुश रहेगा बट इंडस्ट्रियल एरिये के लोग इतने ज्यादा खुश नहीं रहेंगे तो क्या किया चा पास में कंस्ट्रक्शन करने की शेहर के लोगों को सिक्यूरिटी देने की तो यहाँ पर मैं बना तो बहुत सारे लोग खुश होगा है स्कूल के अंदर मैं और कोई बड़ी स्कूल बना सकता हो हस्पिटल के अंदर बड़ा हस्पिटल नहीं हाँ फायर हाउस बनाना है अच्छा किया हमने यह जो gap छोड़ दिये ना बीच में यह बहुत सही किया यहां के लोग भी खुश मतलब पूरा middle में यहां पर अगर बताओ तो यह fire department है ठीक है यह है medical clinic यह है elementary school और यह है police station मतलब शेहर के लोगों को ना बहुत आरामी हो रही है मेरे को एक और wind turbine पड़ेगा क्योंके बिजली की थोड़ी सी समस्या हो रही है पैसे हमारा profit 1033 हर week हो रहा है बट profit थोड़ा सा ना भी कम हो गया क्योंके 4-4 वो चल रहा है मैं इसको कर देता हूँ 90% है ताकि अपना profit ज्यादा हो कोई भी चीज वेस्ट नी होनी चाहिए कोई भी चीज वेस् तो भी दिक्कत आ ही रही है एक पर इसमें जाकर चेकर तो बिजली तो पहुच रही है न सबको हाँ बिजली तो पहुच रही है तो मेरे को बजट 5% और बढ़ा कर चेक करता हूँ मैं 1200 लोग हमारे शेहर के अंदर आ गए रुख जाव 100% ही कर देता है ना दिक्कत नहीं 100% पर रहने दूंगा थोड़ा सा कम प्रॉफिट रहेगा चलेगा 800% पर ही रहने देते हैं और अभी रिक्वार्मेंट आ रही है मार्किट एरिये की तो मार्किट एरिये को मैं वैसे बहुत पतली पतली रास्ते वैसे यूस कर रहा हूँ यह कौन सा है तू लेन रोड है मेडल में रखेंगे और एक छोटी पार्किंग की रिक्वार्मेंट ना मेरे को यहां पर भी है क्योंकि यहां पर भी देखे रहो लोग खड़े हुए तो यह चोटी पार्किंग मैं लोग के लिए यहां से यहां तक ले लेता हूँ ठीक है इसमें यह सारे लोग कार खड़ से बनाएंगे यहाँ पर पारकिंग को मार्किट से connect करू क्या यहां से अगर यहां तक लोंगा तो कोई science भेएंगा ने बनेगा इसका तो एक काम करेंगे पार्म मार्किट के इरे किनाë हम यहाँ से पर टानेट करते हैं एक जोन बना देंगे हम ا Scheuna साइड में यह पूरा मार्किट का एरिया हो गया ठीक है और जो बीच का बचा हुआ एरिया है उसको मैं यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यह रोड पर यार सीन हो गया यह यह वाली पारंकिंग ना थुड़ी सी छोटी बन गई कोई ना यह रोड को हटाता हूँ यहां से यह पार्किंग को भी यहां से हटा देता हूँ ठीक है और इदर की जो पार्किंग थी जो हमने पहले बनाई थी यह सिंगल वाली इसको यह लाइन तक लेता हूँ जहासे यह दोनों पार्किंग कनेक्ट होगी और फिर यह parking को हम रास्ते से मिला देंगे कि यहां से एक रास्ता आ गया ताकि यह बीच के area में हम और market zone बना सके यह वाले area में मतलब यहां side में यह हो जाएगा market ठीक है यहां side में और थोड़ा सा market इधर का इनका requirement थोड़ा सा कम हो जाएगा और पानी का requirement बढ़ रहा है पानी का requirement बढ़ रहा है पानी का क्या हाल है वैसे एक बार चक कर तो पानी तो अभी यहाँ पर गंदगी नहीं कर रहा है मैं एक pump लगा दू यहाँ पर या फिर बजट बढ़ा दू तो जो pump लगा देते हैं हजार से अभी हम 900 डॉलर पर दे के profit पर आ गए पानी की दिक्कत आ रहे इनको pipeline की दिक्कत हो रही है यहाँ पर pipeline नहीं है ना टेंशन मतलो हमें इस शहर के mayor है हम सारी चीजों का बिलकुल अच्छे से ध्यान रखेंगे तुम किसी भी चीज का tension मतलो तुमको पानी पहुच जाएगा पानी तुम्हें बिलकुल पहुच जाएगा पानी के budget को मैं रुख जाओ इसको न मैं बन कर देता हूँ एक pump को और यहाँ से कह यहाँ दिक्कत आ रही है यह pump को मैं बन कर देता हूँ और चेक करते हैं 1400 की population हमने हिट कर दी यह pump को मैं बन कर देता हूँ अब चेक करेंगे तो यास अभी भी पानी की दिक्कत नहीं आई है बट में को ऐसे लगाता दिक्कत आई है तो यह parking slot के अंदर क्या यह पहली कार हमारी लगने वाली हो ऐसे parking slot का यूज कर रहे हैं यहां से वहां जाने के लिए वा भाई इदर मैं अब residential zone ने बना रहा हूँ क्योंकि यहां पर एक beach view टाइप ऐसा कुछ तो बना लेंगे जाके लोग यहां पर आकर बैठे करें अरे चीज़ को कूट कूट के भरनी देना है अपने को public library open हो चुकी है public library को मैं इदर अगर बनाऊंगा तो बने गी ने बने गी इदर public library अगर बना दिया तो भी दिक्कत है यहां पर बना दिया यहां पर बनाने के लिए รवश भर टूटेंगे बट शेहरवालों को education都 मिलेगा public library का तो इतना senior हो था high school हाँ high school का बताओ high school बनाएंगे हम यहाँ पर यहाँ तक school अगर पहुचाओ तो इदर वालों को थोड़ी सी दिक्कत है कुछ solution निकालना पड़ेगा और थोड़ी सी और ताम जहाम करना पड़ेगा अपने को अपनी school के अंदर इस बार parking बहुत ज़्यादा दिख रही है अच्छा यह तो market वाला area ना market के अंदर तो मतलब hotel के अंदर लोग automatic parking बना ही देते है और सच में लोग parking का use कर रहे हैं यहाँ से वहाँ जाने के लिए थोड़ा सका ताम जहाम मेरे को करना पड़ेगा और यहाँ पर क्या signal लगा हुआ है जो लोग रुक रहे है यहाँ पर धीरे धीरे करके traffic jam हो रहा है बट फिर से एक बार चकर तो हाँ यह वाले point पर भी traffic jam हो रहा है यहाँ से मेरे को सीधा रास्ता खीचना पड़ेगा ताक थोड़ी देर रहने देंगे अगर दिक्कत होगी तो हटा दूगा खेर आज के एपिसोड को हम बस इतने ही रखते हैं कि सो मच यहां तक देखने के लिए ना है आयो चैनल पर इंजोई किया तो प्लीज मेक्शोर तो लाइक और सब्सक्राइब क्यूंकि चैनल पर मैं ऐसी उन्ट पर मैं गुणता के लिए दो तो झाल